हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? तो जो मेन Question है आरआरबी से रिलेटेड कि CURRENT AFFAIRS में क्या क्या आता है, ठीक है। तो मैं आपको सारे बताऊंगा, जिसके अंदर जैसे लास्ट ईयर क्वेश्चंस कुछ याद है वो भी बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे मेन चीज़ होती है होस्ट कंट्री। जैसे होस्ट कंट्री कोई ओलंपिक के अंदर, क्रिकेट के अंदर, हॉकी के अंदर, एशियन गेम्स हो गए, नेशनल गेम्स हो गए, ठीक है। तो इसके अंदर कोई भी होस्ट कंट्री और भी गेम्स है सारे जिसके अंदर, जैसे फुटबॉल का कोई वर्ल्ड कप होगा तो वो कब ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा, ठीक है। तो बहुत सारे गेम, जो भी गेम है उसके ऊपर, ठीक है। जैसे अभी अपने इस साल बॉक्सिंग का होगा तो वो इंडिया के अंदर हो रहा है, तो वर्ल्ड चैंपियनशिप हो रही है, तो वो सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। अपॉइंटमेंट के आपको दो से तीन Question मिलते हैं, ठीक है। जिसके अंदर क्या होता है, जैसे अभी रिसेंट में देखो चीफ जस्टिस है, चीफ, चीफ जस्टिस का आपको पता ही है कि अभी चेंज हो रहे हैं, और बैंक के एमडी जी आप, आपको याद रखना। और प्राइम मिनिस्टर, जैसे लास्ट ईयर एक प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का ही प्राइम मिनिस्टर पूछ लिया था, हाँ याद आ गया, RRB CLERK के अंदर था पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर। तो टोटल CURRENT AFFAIRS के देखो लास्ट ईयर जो चार से पांच Question थे CURRENT AFFAIRS के अंदर, ठीक है। दो से तीन तो अपन मान के चलते हैं मिनिमम। और एक आप ध्यान रखना, इंडिया के अंदर कोई भी चीज़ फर्स्ट हो, जैसे फर्स्ट प्लांट हो, टनल हो या पार्क हो। पिछली बार तो ये आया था लिक्विड मिरर टेलीस्कोप और लॉजिस्टिक पार्क आया था RRB PO के अंदर, और ये भी RRB PO के अंदर आया था। और एक प्लांट इसके अंदर पूछा था, CLERK के अंदर भी याद नहीं है, तो जो बता रहा हूँ वो देखो, ठीक है। उसके बाद में अवार्ड्स आते हैं, ठीक है। अवार्ड्स में जैसे लास्ट ईयर था हेल्थ लीडर अवार्ड टाइप में, तो जो भी अवार्ड, जैसे कोई अभी जैसे इंटरनेशनल बुकर प्राइज दे दिया, अवार्ड हो गया, ठीक है। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार हो गया, सरस्वती पुरस्कार हो गया, तो उस टाइप से वो याद रखने होते हैं, ठीक है। अभी मैं आपको आगे वो भी बता दूंगा कि CURRENT AFFAIRS में क्या क्या, मतलब आपको कौन से मंथ करने चाहिए मोस्टली, देखो। और उसके बाद में आता है मिनिस्ट्री। मिनिस्ट्री के अंडर जो भी प्रोग्राम्स होते हैं, जो भी स्कीम्स होती है, जैसे, ठीक है, पीएम मोदी की जो भी स्कीम होती है, पीएम मोदी जल जीवन योजना, ऐसे करके जो भी सारी स्कीम्स होती है, और मिनिस्ट्री के अंडर कोई ना कोई प्रोग्राम या स्कीम लॉन्च होती है या पोर्टल लॉन्च होता है, तो वो आपको याद करना है, ठीक है। तो जैसे अभी ये Question आता है क्वाड, जैसे लास्ट ईयर Question आया था क्वाड के अंदर कौन नहीं है, तो वो पाकिस्तान नहीं था, ठीक है। क्वाड अभी यहाँ पे क्या कहते हैं, जापान था, ऑस्ट्रेलिया था, इंडिया था, ऐसे करके क्वाड का भी मोदी जी वहाँ पे गए भी थे ऑस्ट्रेलिया के अंदर, ठीक है। तो वो था अभी। तो जी ट्वेंटी, जी सेवन, इनके भी नेम पूछ सकता है कि जैसे अभी ब्रिक्स है, ठीक है, ब्रिक्स के अंदर एक नया मेंबर ऐड हुआ है मिस्र, ठीक है, हाँ मिस्र ऐड हुआ है। तो अभी जी ट्वेंटी चल रहा है, एस सी ओ मतलब कि शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन वाला चल रहा है मीटिंग, तो ये कहाँ कहाँ पे हुई थी ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब जैसे लार्जेस्ट और लार्जेस्ट ब्रिज हो गया, लार्जेस्ट टनल हो गया, ये आपको याद रखना ही रखना। एक Question लास्ट ईयर भी आया था, ठीक है, और दोनों में आया था RRB PO और RRB CLERK के अंदर, ठीक है। दो से तीन Question आते हैं स्पोर्ट्स के अंदर, जैसे अभी अभी रिसेंट में जो अपन पढ़ रहे हैं खेलो इंडिया हो रहा है, ठीक है, I S S F world world cup है जो भोपाल एमपी के अंदर हो रखा था, ठीक है। तो वो हेरिटेज साइट और जीआई टैग, जीआई टैग में जैसे सबसे ऊपर अभी जो सेकंड नंबर पे आ गया यूपी आ गया, तो वो सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। इस टाइप से Question हेरिटेज साइट के अंदर कौन कौन से हैं, कौन कौन से नहीं है। जीआई टैग भी अभी यूपी के अंदर तीन नए बने हैं, ठीक है। दो इंपॉर्टेंट डेट्स देखो, पहले तो ऐसे नॉर्मल डेट्स में पूछा जाता था, अब पेपर हार्ड क्यों हो गया, जैसे लास्ट ईयर पूछा पूछा था विजिलेंस अवेयरनेस वीक किसके ऊपर बनाई जाती है, ठीक है? तो ये इसके ऊपर ऐसे Question आया था। और एक आया था बर्थ आया था थर्टी मतलब क्या बर्थ एनिवर्सरी थी यहाँ इस पे अवेयरनेस वीक पे। और उसके बाद में थर्टी फ़र्स्ट अक्टूबर की मतलब किसकी बर्थ एनिवर्सरी थी, वो बर्थ एनिवर्सरी क्या बर्थ था किसका? तो वो सारा उसके ऊपर सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के सर के बारे में आया था Question, ठीक है? एक एक्सरसाइज का Question आया था, देखो, और एक Question क्या होता है कि टॉप फिफ्टी टॉप हंड्रेड इंडिया के कंपनीज़ में इंडिया की कौन सी कंपनी का नाम है, जैसे रिलायंस का है, टाटा का है, तो वो सारी चीज़ें, ठीक है? चार से पाँच Question ऐसे थे, देखो वो थे स्टेटिक बेस, और स्टेटिक बेस भी कैसे एसएससी से बेस, ठीक है, जिसमें एक Question वो आया था कि दो साल तक वो बराक ओबामा जी मतलब वो बने थे, प्रेसिडेंट बने थे, वो था। एक से दो Question थे BANKING से रिलेटेड, जिसमें सॉलिड नोट्स का Question एक था RRB PO के अंदर, ठीक है। तो ऑलमोस्ट इस टाइप के पेपर में आपको देखने को मिलेगा, चाहे आप आरआरबी के पेपर चेक कर लेना, ठीक है। आपको मोस्टली मार्च, अप्रैल और मई, इसमें से आपको 40 से 50 परसेंट पेपर देखने को मिलता है आरआरबी का, क्योंकि आरआरबी प्रीवियस ईयर्स का प्रीवियस मंथ का Question ज़्यादा पूछता है, ठीक है। तो करंट की बजाय आप ये तीन मंथ अच्छे से कर लेना। तो बस यही था बताने वाला। बाकी यदि आपको कोई डाउट हो कि आप, हाँ सोर्स था, सोर्स देखो मैं तो पढ़ता हूँ अड्डा से और गाइडली के क्विज देता हूँ, ठीक है। गाइडली के क्विज आती है एक से पंद्रह दिन का आता है, उसके अंदर तीन सौ क्विज होती है, तीन सौ क्विज में जितने भी आंसर आते हैं लगभग मेरे एक सौ सत्तर एक सौ सही हो जाते हैं। तो बाकी क्या है कि बाकी Question होते हैं जो एक सौ तीस Question नहीं होते, तो वो उनको लिख लो ताकि आपको नया याद हो जाए, ठीक है। तो ये सारे सोर्स थे। अब इसके साथ साथ में आज तो आपको वैसे पता लग ही गया होगा कि गाइडली में, गाइडली ने सबके लिए एक बहुत अच्छा ऑफर निकाला था नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। तो जिस भाई ने अभी तक नहीं लिया है वो ले लो। देखो सीधी सी बात मैं बताता हूँ, नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको नाइन्थ मंथ के लिए पड़ा है। आपके पास में जैसे टेस्ट सीरीज आपका लेने का मन नहीं करे तो भी ले लो, पता है क्या रीज़न है, जैसे आपके पास में आपको अर्थमेटिक अर्थमेटिक के Question करने हो मॉक से, ठीक है, प्रैक्टिस करनी हो, स्पीड बढ़ानी हो, तो आप वो मॉक दे सकते हो अर्थमेटिक के लिए स्पेशल। तो ये सारे मॉक ये नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल रहे हैं आपको सारे बैंकों के लिए, मतलब कि एग्जाम प्रिपरेशन के लिए, तो ले लेना। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, तो वो जिस किसी भाई ने भी नहीं लिया हो तो बाकी यदि आपका कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, मैं बता दूंगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।